हेलो एवरीवन, आज है 28 सितंबर और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं Adani Wilmar के बारे में। देखिए, Adani Wilmar का जो शेयर है वो लगातार गिरता जा रहा है और आज अगर हम देखें तो भैया बाजार अच्छे मूड में नहीं था। आज निफ्टी की बात करी जाए तो निफ्टी 50 में तकरीबन 200 अंक की गिरावट है और सेंसेक्स अगर आप देखो तो 600 अंक की गिरावट दिखाता हुआ नजर आया। अदानी ग्रुप में भी देखा जाए तो बड़ी गिरावट देखने को मिली, चाहे हम बात करें अंबुजा सीमेंट की जो कि दो ढाई परसेंट की गिरावट दिखाता नजर आया था। एंटरप्राइज में भी थोड़ा सा करेक्शन था, गैस में भी करेक्शन था और विल्मर भी अगर आप देखोगे तो यहाँ पर भी एक परसेंट का डिक्लाइन है और पिछले एक महीने में धीरे धीरे करके नौ परसेंट का डिक्लाइन आ चुका है और लगातार अगर हम देखें तो एक डाउनवर्ड ट्रेजेक्टरी शो कर रहा है। बातचीत करेंगे इस वीडियो में Adani Wilmar के बारे में कि भैया फंडामेंटली कंपनी कैसी है, लॉन्ग टर्म शॉर्ट टर्म के आउटलुक क्या हो सकते हैं और अभी जिस वैल्यूएशन के ऊपर ट्रेड कर रहा है वो सस्ता भी है कि नहीं। देखिए, वीडियो को शुरू करें उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो देखिए, Adani Wilmar तीन सौ चालीस रुपये से भी नीचे पहुंच चुका है। एक महीने में अगर हम देखें तो गिरावट है नौ परसेंट की और एक साल में देखा जाए तो चौवन परसेंट से भी ज़्यादा की गिरावट है। एक्चुअली में अगर इसके हायर लेवल से कंपेयर करेंगे जो कि आठ सौ रुपये का था तो भैया उसके मुकाबले तो और ज़्यादा करेक्शन कह सकते हैं कि यहाँ पर देखने को मिला है। एक सपोर्ट कह लो, जोन कह लो कि जो तीन सौ पैंतालीस रुपये के आसपास नज़र आता था यहाँ पर, क्योंकि देखा जाए तो भैया वहीं से एक अच्छी तेज़ी देखने को मिली थी, फिर गिरावट आई, फिर तेज़ी आई, फिर गिरावट आई और अभी अगर हम देखें तो लगातार चार सौ पचास रुपये से यहाँ पर लगातार अगर हम देखा जाए तो डिक्लाइन वाला फेज़ है। अगर आप यहाँ पे देखो चार सौ पचास रुपये पर, सॉरी चार सौ अट्ठासी पर ये जब गया था, वहाँ से अगर हम देखें तो लगातार एक डिक्लाइन वाला मोड है लगातार। और जो ले, जो एक सपोर्ट था, लेवल था तीन सौ पैंतालीस का, वो भी तोड़ दिया है। अभी ये देखा जाए तो जब हिंडनबर्ग की रिपोर्ट आई थी और जो लो बनाया था ये उससे भी नीचे जा चुका है Adani Wilmar का शेयर। और देखो ये एक्सपेक्टेड भी है क्योंकि देखा जाए तो जो पाम ऑयल की कीमतें हैं उसमें जिस तरीके से कटौती हुई है, प्राइसेस कम हुए हैं, जिसके चलते जो नंबर्स भी इनके आ रहे हैं पिछले कुछ क्वार्टर के वो अच्छे नहीं हैं और अभी भी जब नेक्स्ट क्वार्टर के नंबर आएंगे तो डेफिनेटली वो उतने अच्छे नहीं होंगे और जिसके चलते यहाँ पर एक प्रेशर बिल्ट होता नजर आ रहा है। और पूरा अदानी ग्रुप देखो टेंशन में है ही। यहाँ पर Adani Wilmar अगर देखा जाए तो देखो जो इनकी स्ट्रेंथ है वही इनकी कमजोरी बनी हुई है। स्ट्रेंथ इनकी ये है कि ये मार्केट लीडर है एडिबल ऑयल में। इनका जो रेवेन्यू है ना, Adani Wilmar का जो रेवेन्यू है तकरीबन तकरीबन नब्बे परसेंट का जो रेवेन्यू है वो सिर्फ और सिर्फ एडिबल ऑयल से आता है। और जब यहीं पर दिक्कत आना शुरू हुई, यहीं के मार्जिन पे प्रेशर बिल्ड होना शुरू हुआ, तो जाहिर सी बात है इनके क्वार्टरली नंबर्स पे बड़ा असर पड़ता नजर आया। लेकिन कंपनी कोशिश कर रही है कि भैया एडिबल ऑयल के साथ साथ अपने बाकी बिजनेस पर भी फोकस करा जाए तो कंपनी हालांकि बहुत छोटे छोटे हैं, चाहे सोप की बात करो, हैंड वॉश एंड सैनिटाइज़र की बात करो, हालांकि राइस वाला एक सेगमेंट मुझे लगता है कि पोटेंशियल यहाँ पर है। कुछ राइस प्रोसेसिंग यूनिट्स इन्होंने खरीदे भी थे, कोहिनूर जैसी बड़ी ब्रांड को भी इन्होंने अक्वायर किया था। इसके अलावा सोया चंक्स की बात करें, बेसन एंड सत्तू की बात करें, खिचड़ी की बात करें, पल्सेस वगैरह की बात करें, पोहा की बात करें, ये है कई सारी चीज़ें हैं यहाँ पर। लेकिन जैसे कि मैंने कहा उतनी ज़्यादा फेमस नहीं है। इनका जो फॉर्चून ब्रांड का जो तेल है वही सबसे ज़्यादा बिकता है और अभी अदानी जो है वो पैसा इकट्ठा करने में लगे हैं, अपने डेट को चुकाने में लगे हुए हैं, जिसके चलते जो एक्सपांशन प्लान है इनका वो कहीं ना कहीं होल्ड पे जा चुका है। वरना अभी हिंडनबर्ग की रिपोर्ट से पहले इनकी जब हम खबरें सुनते थे तो जनरल इनके एक्सपांशन प्लान को लेकर ही खबरें होती थी कि ये खरीद लिया, वो खरीद लिया, यहाँ डील कर ली, वहाँ डील कर ली। लेकिन जब से हिंडनबर्ग की रिपोर्ट आई है हम यही सुन रहे हैं कि अदानी ने यहाँ से इतना पैसा जोड़ा, तो अभी एक्सपांशन प्लान थोड़ा सा होल्ड पर है। Adani Wilmar को लेकर अगर बात करी जाए तो भैया इसका जो मार्केट कैप है वो 44,000 करोड़ से भी ज़्यादा का है। इतनी बड़ी गिरावट, आठ सौ रुपये से साढ़े तीन सौ से भी नीचे जब शेयर चला गया तब भी इसका जो पी रेशियो है वो 143 का है, जो कि देखा जाए तो काफ़ी महंगा है वैल्यूएशन के हिसाब से अभी भी। लेकिन अगर मान लो कि इनके नंबर्स में अगर इंप्रूवमेंट आना शुरू हो जाता है तब गेम पलट जाएगा यहाँ पर, तब जो प्राइस है उस तरीके से एडजस्ट भी हो जाएगा पी रेशियो। लेकिन अभी टाइम लगेगा, अभी भी आने वाले कुछ महीने हैं वो इसको परेशान डेफिनेटली करेंगे। सितंबर के नंबर उतने अच्छे नहीं होंगे, लेकिन दिसंबर और मार्च के नंबर अच्छे आएंगे। रीज़न यह है कि शादी और फेस्टिवल वाले जो सीज़न होते हैं ऐसे में जो डिमांड होती है ऑयल वगैरह की वो, वो बढ़ ही जाती है। तो कहीं ना कहीं ये चीज़ है कि सितंबर के नंबर्स नहीं आएंगे तो अभी भी एक डेढ़ महीने तक यहाँ पर प्रेशर माउंट होता नज़र आ सकता है और तभी खरीदारी के मौके बनेंगे। दिसंबर क्वार्टर के नंबर आने से पहले खरीदारी के मौके में मानता हूँ कि बन सकते हैं यहाँ पर, याद रखेगा इस चीज़ को। कंपनी में अगर हम देखेंगे तो इनके नंबर्स भी अच्छे हैं, बुरे नहीं हैं। आप देखो इनके रेवेन्यू वगैरह भी देखें तो अच्छे रेवेन्यू आ रहे हैं इनके, ख़राब नहीं है। तो धीरे धीरे इंक्रीज आना चाहिए, लेकिन एक्चुअली में जब डिक्लाइन हमने देखा मार्च क्वार्टर और जून क्वार्टर में, क्योंकि एडिबल ऑयल की जो कीमतें हैं वही जब घट गई तो जो रेवेन्यू पंद्रह हज़ार करोड़ का था दिसंबर में वो घट के तेरह हज़ार आठ सौ करोड़ हुआ, फिर घट के बारह हज़ार नौ सौ करोड़ हुआ, और जो प्रॉफिट भी इनका ढाई सौ करोड़ का था वो घट के 93 करोड़ हुआ, और फिर अभी लास्ट क्वार्टर में तो लॉस ही कर दिया था इसने। अभी सितंबर क्वार्टर के भी जो नंबर आने वाले हैं, हालांकि वो जून से तो अच्छे आएंगे, लेकिन उससे पहले के क्वार्टर के मुकाबले अच्छे आएंगे कि नहीं ये कहना जल्दबाजी होगी। यहाँ पर इनके शेयर होल्डिंग की बात करी जाए तो जो प्रमोटर है उनकी 87.94% की होल्डिंग है। प्रमोटर कौन है? दो है यहाँ पर, अदानी ग्रुप और विल्मर ग्रुप, दोनों का मिला जुला कारोबार है ये। और जहां तक देखा जाए तो एक भी शेयर गिरवी नहीं है। प्रमोटर के 10.85% पब्लिक के पास है, अदानी ग्रुप की एक लौती ऐसी कंपनी है जहां पर एफ आई एस बहुत बड़ी क्वांटिटी में नहीं है और वो Adani Wilmar है। वन पॉइंट फोर्टीन परसेंट की होल्डिंग एफ आई एस के पास है, लेकिन आने वाले टाइम में अगर बढ़ जाए तो कोई दिक्कत की बात नहीं होगी। और जहां हम देख रहे हैं ना, पिछले कुछ टाइम में जब J Q sorry G Q G partners ने जब बहुत बड़ी खरीदारी करी तो उन्होंने एंटरप्राइज में खरीदारी करी, एनर्जी में खरीदारी करी, पावर में खरीदारी करी, पोर्ट में खरीदारी करी, लेकिन विल्मर से अभी भी दूरी बनाए हुए हैं सब लोग। विल्मर में खरीदारी नहीं आ रही है वो। लेकिन जिस दिन विल्मर को लेकर भी खबरें आ गई, यहाँ पर भी जो पहिया है, गेम है, वो पलटता नजर आ जाएगा। जहाँ तक डी आई एल्स की बात करें तो ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो सेवन की छोटी सी होल्डिंग ही है उनके पास। देखिए ओवरऑल Adani Wilmar पहली चीज़ खराब कंपनी नहीं है, लेकिन जैसे कि मैंने कहा एडिबल ऑयल की जब कीमतें घटी है तो जाहिर सी बात है असर पड़ेगा, मार्जिन पे दबाव पड़ेगा और अभी भी वही चलेगा। सितंबर क्वार्टर के नंबर से मुझे उतनी ज़्यादा उम्मीदें नहीं है, वो भी शायद उतने अच्छे नहीं आएंगे, मतलब अगर आएंगे भी तो एवरेज ही आएंगे। तो अभी भी मैं, मैं मान रहा हूँ कि अभी जो दो महीने हैं वो थोड़े से डिक्लाइन वाले ही शायद इसके लिए रह सकते हैं, लेकिन उसके बाद तेज़ी आएगी। नवंबर से मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ यहाँ पर तेज़ी वाला दौर, नवंबर मिड से, मतलब फेस्टिवल सीजन जब शुरू हो जाएगा या तब से मैं इसमें तेज़ी एक्सपेक्ट कर रहा हूँ। रीज़न सिंपल है, फेस्टिवल सीज़न की वजह से डिमांड में तेज़ी आएगी और मार्केट हमेशा दो तीन महीना आगे का सोच कर ही चलता है, तो मार्केट ये भी प्रेडिक्ट करके चलेगा कि इनके जो नंबर्स आने वाले हैं दिसंबर क्वार्टर के, मार्च क्वार्टर के, वो बेहतर होंगे, तो पहले से मार्केट तेज़ी दिखा देगा। तो अभी दो महीने तो थोड़ा बहुत डिक्लाइन वाला फेज चल रहा है या फिर चलेगा, तो अभी मैं ये कहूँगा कि अगर आपके पास है तो होल्ड कर सकते हो। लेकिन जहाँ तक बात है फ्रेश बाइंग की, अच्छा लेवल है, लेकिन बहुत सारी क्वांटिटी अभी नहीं ऐड करनी चाहिए, लेकिन बाय ऑन डिप्स करना चाहिए, थोड़ी थोड़ी करके ऐड करनी चाहिए। मतलब सौ शेयर खरीदने हैं तो बीस शेयर खरीदो, वेट करो, अगर तीन चार परसेंट का सॉरी सात आठ परसेंट का डिक्लाइन आता है और ख़रीदारी करो, वेट करो, सात आठ परसेंट का डिक्लाइन आता है और ख़रीदारी करो। तो बाय ऑन डिप्स की स्ट्रेटजी अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन बहुत सारी क्वांटिटी ऐड मत करिएगा क्योंकि बॉटम अभी भी यहाँ पर बना नहीं है और वैल्यूएशन देखा जाए तो अभी भी सस्ता नहीं है। बाकी मर्जी आपकी है। इसके अलावा एनालिसिस के लिए जिस पोर्टल का मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ Trade Brains, अगर आप भी इसको यूज़ करना चाहते हैं तो लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। और अगर आप मेरा Coupon Code H S A twenty का इस्तेमाल करोगे तो आपको ट्वेंटी परसेंट का डिस्काउंट भी मिल जाएगा। कई सारे बेहतरीन फीचर्स है यहाँ पर, जिनमें से एक है कि जो बड़े-बड़े इन्वेस्टर्स हैं वो क्या खरीद रहे हैं, उनका पूरा पोर्टफोलियो आप यहाँ पर ट्रैक कर सकते हो, वो भी क्वार्टर ऑन क्वार्टर अपडेट के साथ। यही वो लोग हैं जो शेयर बाजार में बड़ा गेम खेलते हैं। इनके पोर्टफोलियो में आपको भर भर कर स्मॉल कैप और मिड कैप शेयर्स मिलेंगे, कभी पेनी स्टॉक भी, भी आपको मिल जाएंगे। तो देर किस बात की है, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, Coupon Code का फायदा उठाना भूलिएगा नहीं। वीडियो को यहीं पे एंड करूंगा, पसंद आया हो तो लाइक करो, शेयर करो, चैनल अगर पहली बार है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और Adani Wilmar के बारे में आप क्या सोचते हैं, जो कि भैया हिंडनबर्ग की रिपोर्ट के टाइम पे जो लो बना था उससे भी नीचे ट्रेड कर रहा है और लगातार एक डाउनवर्ड ट्रेजेक्टरी शो कर रहा है, अगर आप इसके बारे में क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिख के बता सकते हैं। Thank you.